गुड मॉर्निंग बच्चों DSS online Hindi classes में आपका स्वागत है। आज हम लोग क्षितिज भाग दो के दूसरे चैप्टर Ram Lakshman Parshuram Sanvad के तीसरे पद का व्याख्या समझेंगे। इससे पहले हम लोग दो पदों का व्याख्या समझ चुके हैं। इसमें देखिए, शिव जी का धनुष जब टूट जाता है, यह खबर परशुराम जी को लगता है तो परशुराम जी क्रोधित होते हुए सभा में उपस्थित होते हैं और सभा में उपस्थित लोगों से पूछते हैं कि ये शिव जी को ध, के धनुष को किसने तोड़ा है? तो लक्ष्मण जी कहते हैं कि हे मुनि, बचपन में मैंने ऐसे खेल खेल में पता नहीं कितने ही छोटे मोटे धनुष तोड़ डाले हैं, लेकिन इससे पहले आपने कभी इतना क्रोध नहीं दिखाया है। हे मुनि, आपको इसी धनुष पे इतनी ममता क्यों है? और फिर इस धनुष के टूटने में श्री रामचंद्र जी का तो कोई दोष ही नहीं है। इसको तो श्री रामचंद्र जी ने नए के भ्रम से देखा था और यह छूते ही टूट गया। इस पर परशुराम जी अत्यधिक क्रोधित होते हैं और उनकी इस क्रोधयुक्त अवस्था को देख करके लक्ष्मण जी हंसने लगते हैं और हंसते हुए कहते हैं, बिहसी लखनु बोले मृदुबानी, अहो मुनीसु महाभट मानी। यहाँ लक्ष्मण जी कहते हैं, हंसते हुए मधुर वचनों से कहते हैं कि हे मुनि, यद्यपि मैं आपको महान योद्धा मानता हूँ, पराक्रमी तथा वीर मानता हूँ, उसके बावजूद भी आप बार बार मुझे अपनी ये कुल्हाड़ी दिखा रहे हैं। पुनि पुनि मोहि देखाव कुठारू, चहत उड़ावन फूकी पहारू। अर्थात मैं आपको योद्धा मानता हूँ, मैं जानता हूँ कि आप बहुत ही शक्तिशाली हैं, पराक्रमी हैं, उसके बाद भी आप मुझे अपनी ये कुल्हाड़ी बार बार दिखा करके मुझे भयभीत कर रहे हैं, डरा रहे हैं। जिस प्रकार से कोई फूंक से पहाड़ को उड़ाना चाहता हो, जैसे फूंक से पहाड़ नहीं उड़ सकता, इसीलिए आप असंभव प्रयास कर रहे हैं और हम लोगों को साधारण या तुच्छ बालक समझ रहे हैं। इहाँ कुम्हड़ बतिया को नाही, जे तर्जनी देखी मर जाई।
देखिए, यहाँ कुम्हड़ बतिया कुम्हड़ बतिया का आशय ये है कि काशी फल, जिसको हम लोग कद्दू बोलते हैं, तो काशी फल को तर्जनी उंगली से दबाते ही, तर्जनी उंगली अंगूठे के पास वाली जो उंगली है उसे तर्जनी उंगली बोला जाता है। तो काशी फल के बच्चे को अगर तर्जनी उंगली से दबाया जाए तो वो नष्ट भ्रष्ट हो जाता है, मुरझा जाता है। ऐसे ही हे मुनि, आपको राम लक्ष्मण को आप साधारण बालक समझ रहे हैं। राम लक्ष्मण के शक्ति का अभी आपको आभास नहीं है। देखि कुठारु सरासन बाना, मैं कछु कहा सहित अभिमाना। यहाँ लक्ष्मण जी कह रहे हैं कि मैंने परशुराम जी के कुल्हाड़ी, धनुष और बाण को देखते हुए स्वाभिमान के साथ इस प्रकार से बोला। भृगुसुत समुझि जनेऊ बिलोकी, जो कछु कहु सहौ रिस रोकी। और हे मुनि, मैं आपको भृगुवंशी समझ करके और आपके जनेऊ को, यज्ञोपवीत को देख करके जो कुछ भी कह रहा हूँ, हे मुनि, आप अपने क्रोध को शांत करके मेरी बातों को सुनिए। सुर महिसुर हरिजन अरुगाई, हमरे कुल इन पर न सुराई। लक्ष्मण जी यहाँ कह रहे हैं कि हमारे वंश में इन लोगों पे वीरता नहीं दिखाई जाती, जैसे देवता, यहाँ सुर का अर्थ है देवता, महिषुर का अर्थ है ब्राह्मण, हरिजन अर्थात भगवान के भक्त, अरु और गाय। लक्ष्मण जी कह रहे हैं कि हमारे वंश में, हमारे कुल में देवता, ब्राह्मण, भक्त और गाय पे वीरता नहीं दिखाई जाती, इनसे युद्ध नहीं किया जाता। बधे पाप अपकीरति हारे, मारत हूँ पा परिय तुम्हारे। क्योंकि अगर इन्हें मार दिया जाए तो व्यक्ति पाप का भागी होता है, उसे पाप लगता है।
अगर इन लोगों से व्यक्ति पराजित होता है तो अपयश का सामना करना पड़ता है। इसलिए हे मुनि, किसी भी अवस्था में आप मुझे मार रहे हैं, आप मुझे मारेंगे तो भी मैं आपके पैर ही पड़ूँगा, मैं आपको मारूँगा नहीं, क्योंकि आप भी ब्राह्मण ही हैं और हमारे वंश में ब्राह्मण से युद्ध नहीं किया जाता है। कोटि कुलीस सम वचन तुम्हारा, व्यर्थ धरहु धनु बान कुठारा। यहाँ लक्ष्मण जी कह रहे हैं कि हे मुनि, करोड़ों वज्र के समान आपका ये एक एक वचन है, एक एक वाणी है, अर्थात आपकी वाणी, आपकी आवाज़ ही इतनी कठोर है कि करोड़ों वज्रों के समान ये लग रहा है। तो फिर आपको धनुष, बाण, ये कुल्हाड़ी धारण करने की ज़रूरत ही नहीं है। व्यर्थ ही आप ये धनुष, बाण और कुल्हाड़ी धारण किए हुए हैं। कहने का आशय ये है कि आपका वचन ही इतना कठोर है कि व्यक्ति को डरा देगा, व्यक्ति को भयभीत कर देगा। जो बिलोकी अनुचित कहेउ, क्षमहु महामुनि धीर, सुनि सरोस भृगुवंश मणि, बोले गिरा गंभीर। फिर लक्ष्मण जी कह रहे हैं कि हे मुनि, आप लोगों को देखकर, इन सब चीज़ों को देखकर अगर मेरे मुंह से कुछ अनुचित शब्द निकल गए हों तो हे मुनि, आप धैर्य धारण करके उसे क्षमा कीजिए, मुझे माफ़ कर दीजिए। सुनि सरोस भृगुवंश मणि, बोले गिरा गंभीर। और लक्ष्मण जी के इन वचनों को सुनकर क्रोध सहित सरोस, क्रोध के साथ भृगुवंश मणि, भृगुवंश रूपी मणि परशुराम जी गंभीर वचनों के साथ बोले। इसमें देखिए, इसका काव्य सौंदर्य ये है कि यहाँ गोस्वामी तुलसीदास जी ने लक्ष्मण जी के माध्यम से परशुराम जी पर व्यंग करवाया है। कुलीस समवचन में उपमा अलंकार है। और देखिए, मुनीसु महाभट मानी कछु कहु रिस रोकी, पापरिय कोटि कुलीस धरहु धनु सुनि सरोस में अनुप्रास अलंकार है।
और तर्जनी उंगली दिखाना, फूंक से पहाड़ उड़ाना मुहावरे का प्रयोग किया गया है। इसमें वीर रस की प्रधानता है। इसकी शब्दावली जो है ओज गुण से संपन्न है और पुनि पुनि में पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार है, क्योंकि इसमें पुनि पुनि शब्द दो बार आया है और दोनों का अर्थ एक ही है, बार बार। और इसमें दोहा और चौपाई छंद का प्रयोग किया गया है। इसकी भाषा जो है अवधी भाषा है, जो मधुर है, प्रवाहमय है और संगीतमय है। आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद।